हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। तो जैसा आप जानते हैं, हम पढ़ रहे हैं POLITY, और POLITY में आज हमारी ये अगली क्लास है जिसमें हम पढ़ने वाले हैं 1858 का भारत सरकार अधिनियम। आप देखते हैं जो अब तक कंपनी CHARTER ACT के नाम से लाती है, अब वो क्या हो गए, सरकार अधिनियम हो गए। भारत सरकार अधिनियम होने का क्या मतलब है, इन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे। उससे पहले थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं पिछली क्लास का। जैसा कि आप जानते हैं कि सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध होता है, सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध होता है, उस सब के बाद सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि होती है। उसके बाद क्या होता है कि बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी अधिकार अंग्रेज़ों को मिल जाते हैं, जिससे वह राजस्व की वसूली कर सकते हैं, जिसे हम कहते हैं वित्तीय अधिकार। ठीक है, इन सब के बावजूद जब उन्होंने काफ़ी ज़्यादा उत्पात मचाया कंपनी ने, तो ब्रिटेन की सरकार ने क्या कही, ये ACT लाया जिसे हम कहते हैं रेगुलेटिंग ACT. उस रेगुलेटिंग ACT के अंतर्गत भारत में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई और एक कानून बनाया गया जिसके अंतर्गत क्या होता है कि भारत में कंपनी अब राजनीतिक मामले भी संभालने लगी थी। क्लियर बात है? ठीक, आगे देखते हैं। सत्रह सौ चौरासी में उसमें सुधार करके लाया जाता है। कंपनी दो तरह से करने लगती है, दो भाग अलग अलग बना दिए जाते हैं, पहला निदेशक बोर्ड और पहले दूसरा नियंत्रण बोर्ड, जिसे हम कहते हैं बोर्ड ऑफ कंट्रोल। ठीक है, नियंत्रण बोर्ड। निदेशक बोर्ड व्यापारिक मामले संभालता था और वो राजनीतिक मामले संभालता था। उन सब के बाद अठारह सौ तिरानवे का ACT आता है। तिरानवे के ACT में बताया जाता है कंपनी कैसे सत्ता संभालेगी और उसमें न्यायिक पुनरावलोकन की और ब्रिटेन की जो भी सुप्रीम कोर्ट का जो भी मतभेद था कि किस मामले में सुनवाई करेगा किस पे नहीं करेगा, उन सबको समाप्त कर दिया गया और पूरी तरह से कंपनी किसके बंगाल के अधीन कर दी गई थी। ठीक है, अठारह सौ तेरह का ACT आता है जब उसमें क्या किया जाता है, कंपनी को सभी वित्तीय व्यापारिक अधिकार समाप्त कर दिए जाते हैं, केवल चीन, चीन के से व्यापार, चाय का व्यापार और अफीम के व्यापार को छोड़ करके, और भारतीय बाजार समस्त अंग्रेजों के लिए खोल दिया गया था। और उसी के द्वारा धर्म प्रचारक और अंग्रेजों को भारत में स्थायी निवास करने की अनुमति मिल चुकी थी। क्लियर बात है। हमने देखा था आगे आता है अठारह सौ तैंतीस का ACT, इसमें कंपनी के सभी अधिकार समाप्त कर दिए जाते हैं और कंपनी केवल राजनीतिक कंपनी बन जाती है। उसमें हम देखते हैं कि भारत में केवल अब क्या हो रहा है कि गवर्नर जनरल जो था बंगाल का, अब उसे क्या जाता है भारत का गवर्नर जनरल, जो कौन सा होता है, पहला लॉर्ड विलियम बेंटिक होता है। क्लियर है। आपने देखा अठारह सौ तिरपन का ACT आता है जिसमें आईसीएस की स्थापना वो की बात, वो सॉरी आईसीएस में आईसीएस की परीक्षा सभी भारतीयों के लिए खोल दी जाती है, जिसमें बताया जाता है कि कोई भी व्यक्ति प्रतियोगी परीक्षा के द्वारा भारत हाँ आईसीएस में भाग ले सकता है। क्लियर है। आपने देखा था अठारह सौ तिरपन का ACT किस प्रकार से कुछ समाज सुधार की बात की गई थी, जिसमें देखा था भारत की जो प्रगति विरोधी नीतियाँ थी, पर्दा प्रथा।
और बाल विवाह, सती प्रथा, इन सब के ऊपर कुछ न कुछ ACT उन्होंने लागू किए थे। यानी कि ACT नहीं बना पाए, लेकिन उन्होंने कहीं ना कहीं इसे कहा था कि इलीगल चीज़ है। ठीक है, आगे हम देखते हैं 1858 का ACT क्यों ये महत्वपूर्ण है। इसलिए महत्वपूर्ण है कि वो हमने देखा है 1857 की जब क्रांति होती है, उस क्रांति के द्वारा किस प्रकार भारत में एक रक्तपात काफ़ी ज़्यादा मचता है और अंग्रेज़ों को भगाने की कोशिश की जाती है, लेकिन अंग्रेज़ किसी भी कारणवश नहीं भाग पाते हैं क्योंकि योजना एक नहीं होती है। ठीक है, अलग अलग जगह अलग अलग समय पे अलग अलग लोगों ने, ठीक है, अंग्रेज़ों के खिलाफ षड्यंत्र रचा और वहाँ पे उत्पात मचाया, लेकिन वो कहीं ना कहीं वो सफल नहीं हो सका। ठीक है, उन सब के बाद कंपनी जाना अगर भारत में निवास करना है तो कहीं ना कहीं हमें अपनी थोड़ी सी शक्तियों को मजबूत करना होगा। ठीक है, इन सब के द्वारा भारत में देखते हैं आगे क्या होता है। ठीक है, 1857 के बाद आपने देखा था कि उन्होंने राजाओं को राजा बना रखा था, प्रेस को प्रतिबंधित कर दिया था, प्रकृति विरोधी जो नीतियाँ थीं उनके लिए थोड़ा सा हस्तक्षेप करना चालू कर दिया था। अब आगे देखते हैं 1858 का ACT आता है, इसमें क्या कहा जाएगा, कंपनी के लिए क्या होगा क्या नहीं होगा। चलिए शुरुआत करते हैं। उम्मीद है आपको क्लासें अच्छी लग रही होंगी, और अच्छी लगती हैं तो लाइक कर दिया करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करिए। Thank you so much. देखते हैं आगे। देखिए पहला पॉइंट लिखा है कंपनी के शासन को समाप्त कर। देखा क्या आपने, कंपनी का शासन जो था समाप्त कर दिया था, कंपनी अपने लिए काम नहीं कर पा रही, कंपनी लगातार घाटे में जा रही थी। ठीक है, आप देखिए तो पहला पॉइंट क्या है, कंपनी को समाप्त कर दिया गया, यानी कंपनी का कोई मतलब नहीं है। कंपनी अब क्या हो गया था, जो भी काम कर रहे हैं वहाँ के लोग वो किसके अधीन होंगे, ब्रिटेन क्राउन के अंतर्गत। कंपनी का कोई मतलब नहीं, कंपनी पूरी तरह से समाप्त हो चुकी है। ठीक है, आगे देखेंगे तो पहला पॉइंट इंपोर्टेंट हो जाता है, कंपनी का शासन कब समाप्त किया गया, तो 1858। दूसरा पॉइंट ये, भारत का शासन अब ब्रिटिश क्राउन के अधीन हो गया था। वेरी गुड, यानी कि भारत का जो शासन है कंपनी हैंडल नहीं करेगी, ब्रिटेन क्राउन के अंतर्गत वो नियुक्त करेगा व्यक्ति को, वो भारत में शासन करेगा, वो वायसराय को नियुक्त करेगा, वो वायसराय क्या करेगा, भारत में शासन को संभालेगा। तो कौन नियुक्त कर रहा है, ब्रिटेन का क्राउन नियुक्त कर रहा है। क्लियर बात है, ठीक है। तीसरा पॉइंट, इस विधेयक को ब्रिटिश पीएम जॉन स्टन ने पेश किया। पहले प्रधानमंत्री उस समय कौन थे, पहले मतलब इस 1858 ACT आने से पहले जॉन स्टन ने इसे पेश किया, लेकिन सरकार गिर जाती है और ACT पास नहीं हो पाता है। फिर से सरकार बनती है और फिर से जब सरकार बनती है तो अब पीएम कौन होते हैं, लॉर्ड डर्बी हो जाते हैं। अब कौन हो जाते हैं, लॉर्ड डर्बी। तो लॉर्ड डर्बी के वित्त मंत्री होते हैं, नाम होता है डिजरेली। क्या नाम होता है, डिजरेली। डिजरेली के द्वारा इसे पुनः प्रस्तुत किया गया, दोबारा से फिर से प्रस्तुत किया गया और तब यह पास हो सका। क्लियर बात। नेक्स्ट पॉइंट, गवर्नर जनरल की जगह अब भारत में वायसराय आ चुका था। ठीक है, गवर्नर जनरल की जगह भारत में क्या आ चुका था, वायसराय। अब गवर्नर जनरल का कोई भी पद भारत में नहीं था, लेकिन उसकी जगह कौन हो गया था, वायसराय। उस समय गवर्नर जनरल कौन था, लॉर्ड केनिंग था, और लॉर्ड केनिंग अब क्या हो गया था, वायसराय हो गया था। तो क्वेश्चन आता है भारत का पहला वायसराय कौन था, तो कौन हो जाएगा, लॉर्ड केनिंग हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये क्लास समझ में आ रही होगी। नेक्स्ट पॉइंट, नियंत्रण बोर्ड निदेशक बोर्ड को समाप्त कर दिया गया। भाई जब कंपनी समाप्त हो गई है तो उसके जो भी पद थे उन सबको ही समाप्त कर दिया जाएगा। तो नियंत्रण बोर्ड यानी कि जिसे हम कहते हैं B O C, board of control, ठीक है, और निदेशक बोर्ड इसे भी समाप्त कर दिया गया। ये क्या संभालते था? व्यापारिक मामले, और ये क्या संभालती थी? राजनीतिक मामले। क्लियर है? भारत का राज्य सचिव और भारतीय मामलों का मंत्री का प्रावधान। अब ब्रिटेन की संसद में भारत का राज्य सचिव का एक प्रावधान किया गया, तो यानी कि कोई एक सचिव था ब्रिटेन की संसद में जो भारत का प्रतिनिधित्व कर रहा था, यानी भारत के लिए बातें कर रहा था, भारत के सुधार के लिए बातें कर रहा। भारतीय कानून, भारतीय मामलों का भी एक मंत्री किया प्रावधान किया गया। क्लियर बात है। आप देखा मार्ले मिंटो सुधार, तो मिंटो उस समय भारत का गवर्नर वो वायसराय है और मार्ले क्या है वहाँ पे भारत का सचिव है। क्लियर है, ब्रिटेन की संसद में, इसलिए बोलते हैं। भारत परिषद का गठन, एक परिषद अलग से बना दी गई, भारत परिषद। उसका कितने सदस्य थे? पंद्रह सदस्य थे भाई। कितने सदस्य थे? पंद्रह सदस्य। जिसमें बोला गया वो सदस्य क्या करेंगे, जो भी निर्णय लेंगे किसके द्वारा लेंगे? बहुमत के द्वारा लेंगे। अब जो भी निर्णय हुआ किसके द्वारा हुआ? बहुमत के द्वारा। यहाँ पे ये लिखा भी हुआ है बहुमत के द्वारा, शायद आपको कम दिख रहा होगा आज, ठीक है, फिर भी कोशिश करिए समझने की, मैं जो बोल रहा हूँ वो सही बोल रहा हूँ। भारत परिषद का गठन जिसमें पंद्रह सदस्य और निर्णय बहुमत के द्वारा। क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट, वित्तीय मामलों को छोड़कर वीटो का अधिकार दिया गया। वायसराय को वित्तीय मामलों को छोड़ करके सारे के सारे अधिकारों में क्या दे दिया गया? वीटो का अधिकार दे दिया गया। वह कोई सा भी निर्णय ले सकता था, केवल किसको? वित्तीय मामलों को छोड़ करके। प्रत्येक वर्ष संसद में रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे कि भारत के में कैसी शासन व्यवस्था चल रही है, भारत में कैसा वित्तीय मामले चल रहे हैं, इन सब की रिपोर्ट प्रत्येक वर्ष वायसराय या भारत के मामले के जो सचिव हैं उस क्या करेंगे, ब्रिटेन की संसद में रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे। क्लियर बात है। इसके बाद आएगा भाई महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र, आगे हम उसकी चर्चा करेंगे अगली क्लास में। उम्मीद है आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.